नमस्कार दोस्तों, kavitayadav YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हिंदी विषय की तैयारी को आगे बढ़ाते हुए आज की क्लास में हम करेंगे हिंदी व्याकरण के अंतर्गत आने वाले टॉपिक संज्ञा को। तो संज्ञा के टॉपिक को हम करेंगे। टीजीटी पीजीटी परीक्षाओं के लिए तो हिंदी व्याकरण से संबंधित प्रश्न पूछे ही जाते हैं। उनकी हिंदी व्याकरण की अपनी एक अहम भूमिका होती है टीजीटी पीजीटी परीक्षाओं में, लेकिन नॉन टीचिंग परीक्षाओं के लिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। 20 नंबर की DSSSB के अंतर्गत हर एक परीक्षा में जो हिंदी व्याकरण से संबंधित पूछे जाते हैं सभी के लिए ये क्लास काफ़ी मददगार साबित होगी। जैसे कि जेएसए का एग्ज़ाम होने वाला है अभी हाल ही में DSSSB का, और एलडीसी का एग्ज़ाम होने वाला और टीचिंग से संबंधित भी एग्ज़ाम होने वाले हैं। तो सभी के लिए जो है हिंदी व्याकरण से संबंधित 20 नंबर की जो प्रश्न पूछे जाने वाले हैं उन सभी के लिए ये क्लास जो है आपको काफ़ी मददगार साबित होगी। साथ साथ हम पिछले सालों के प्रश्न पत्रों में आए हुए प्रश्नों की भी प्रैक्टिस करते हुए चलेंगे। एक एक टॉपिक को हम पहले संज्ञा के टॉपिक को समझेंगे। संज्ञा क्या होती है, किस प्रकार से उनको कितने भागों में बांटा गया है या संज्ञा के कितने भेद होते हैं और किस प्रकार से हम जो है प्रश्नों के अंतर्गत पहचान कर सकते हैं कि इस शब्द में कौन सी संज्ञा दी गई है या इस वाक्य में किस शब्द में संज्ञा दी गई है। तो सभी तथ्यों को करते हुए समझते हुए हम चलेंगे और फिर जितने भी हो सकेंगे अधिक से अधिक हम प्रश्नों के अभ्यास के साथ संज्ञा के टॉपिक को पूरी तरह समझ लेंगे। तो साथ साथ हम प्रश्नों का अभ्यास करते हुए अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएंगे। सबसे पहले समझेंगे हम संज्ञा। संज्ञा होती क्या है, संज्ञा की परिभाषा। तो सब आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो कि संज्ञा क्या होती है, तो सभी को पता है किसी जाति, द्रव्य, गुण, भाव, व्यक्ति, स्थान और क्रिया आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। यहाँ सीधा सीधा हमारा मतलब ये है कि किसी के भी नाम को, किसी का भी नाम हो, किसी का भी नाम हो तो वो क्या होगी, वो एक संज्ञा कहलाएगी। ये आपको पता ही है। उसके बाद देख लेते हैं कुछ शब्दों के माध्यम से हम समझते हैं, जैसे कि पशु। पशु एक जाति का नाम है तो पशु नाम हो गया पशु, तो ये एक संज्ञा है। सुंदरता, सुंदरता भी गुण है, गुण का नाम है सुंदरता, तो ये भी संज्ञा है। व्यथा भाव का नाम है, संज्ञा है। रमेश किसी व्यक्ति का नाम है तो संज्ञा है। दिल्ली हरियाणा एक स्थान का नाम है या शहर का नाम है तो ये संज्ञा है। तो इस प्रकार से किसी का भी अगर नाम हो तो क्या हो जाएगी, वो संज्ञा कहलाएगी। उसके बाद देख लेते हैं संज्ञा के कुल कितने भेद होते हैं। आपको पता है संज्ञा के कुल 5 भेद होते हैं। कौन कौन से? व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक। प्रमुख रूप से तो संज्ञा के पहले ये 3 भेद होते हैं, लेकिन जो अंग्रेजी प्रभाव के कारण जो विद्वानों ने और अन्य दो संज्ञा के भेद भी मान लिए हैं, जिसमें कि समुदायवाचक संज्ञा और द्रव्यवाचक संज्ञा हमारी कहलाती है। नंबर चार समुदायवाचक, नंबर पाँच हमारी द्रव्यवाचक संज्ञा। किस प्रकार से हम शब्दों में संज्ञा को पहचान करेंगे वो हम आगे देख लेते हैं। एक एक संज्ञा को बिल्कुल ध्यान से समझते हुए आपको चलना है। सबसे पहले बात करते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होती है हम देख लेते हैं। जिस संज्ञा शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, प्राणी अथवा वस्तु, स्थान आदि का बोध हो उसे हम क्या कहते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे उदाहरण के रूप में आप समझोगे मोहन। मोहन किसी व्यक्ति का नाम है तो क्या हो जाएगी? व्यक्तिवाचक संज्ञा। श्री कृष्ण नाम है, किसी व्यक्ति का नाम है तो श्री कृष्ण अपने आप में एक ही है तो क्या हो गया यह व्यक्तिवाचक संज्ञा। श्री राम व्यक्तिवाचक संज्ञा। रामायण एक ही है, किसी ग्रंथ का नाम है रामायण तो क्या है? संज्ञा। ताजमहल एक ही है तो संज्ञा। जो केवल विशेष एक ही हो, उस जैसा कोई दूसरा न हो तो वो हो जाती है हमारी व्यक्तिवाचक संज्ञा। जैसे कि कुतुब मीनार, कुतुब मीनार भी एक ही है और नाम है तो व्यक्तिवाचक संज्ञा। जैसे कि लाल किला, हिमालय, हिमालय एक पर्वत का नाम है। पर्वत अगर पर हिमालय की जगह अगर पर्वत आ जाए तो वो हो जाएगी जातिवाचक संज्ञा, लेकिन किसी पर्वत का अगर विशेष नाम दे दिया जाए वो होता है व्यक्तिवाचक संज्ञा। इसी प्रकार से हम जातिवाचक संज्ञा को समझेंगे। बार बार इन्हीं तथ्यों को हम रिवाइज करेंगे तब आपको अच्छे से और अच्छे से क्लियर हो जाएंगे और प्रश्न उत्तरों के माध्यम से हम समझते हुए उदाहरणों सहित हम इनको समझेंगे तो आपको अच्छे से पता चल जाएगा कि शब्द में कौन सी संज्ञा होती है। तो देख लेते हैं जातिवाचक संज्ञा के संबंध में हम शब्दों को देखेंगे तो जिस संज्ञा शब्द से उसकी संपूर्ण जाति का बोध हो उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। उसकी पूरी की पूरी जाति का बोध हो, जैसे कि नदी, नदी कौन सी नदी, यमुना नदी कह दो तो व्यक्तिवाचक संज्ञा, लेकिन केवल नदी बो, बोलोगे तो जातिवाचक संज्ञा। इसी प्रकार गंगा नदी, यमुना नदी, कृष्णा नदी, कावेरी नदी, अगर नदियों के आप नाम लेकर के पुकारोगे उन नामों को हम क्या कहेंगे? व्यक्तिवाचक संज्ञा। लेकिन केवल नदी बोलोगे तो नदी का पूरी नदी समूह का बोध हो रहा है तो वहाँ पर कौन सी ये नदी जो शब्द होगा वो जातिवाचक संज्ञा कहलाएगी। I hope आपको समझ आ रहा होगा। उसके बाद बात करें नगर जातिवाचक संज्ञा होती है। नगर या शहर, जैसे कि दिल्ली, हरियाणा कहेंगे, नगरों के नाम ले देंगे तो वे जो नाम होंगे वे हो जाएंगे व्यक्तिवाचक संज्ञा। लेकिन अगर हम नगर शब्द कहेंगे या शहर शब्द कहेंगे, ये हो जाएगा हमारा जातिवाचक संज्ञा। इसी प्रकार से पर्वत, पर्वतों के हम नाम ले देंगे, जैसे हिमालय पर्वत, तो वो हो जाएगा व्यक्तिवाचक संज्ञा। लेकिन पर्वत किसी विशेष पूरी जाति का बोध करा रहा है तो कई प्रकार के पर्वत होते हैं, तो वो हो जाएगी हमारे जातिवाचक संज्ञा। मनुष्य, इसी तरह मनुष्य भी जातिवाचक संज्ञा है। मनुष्यों के नाम ले देंगे, मोहन, राम, रोहन, नवीन, सुनील, रमेश, कोई किसी का भी हम नाम ले देंगे, सीता, गीता, तो ये हो जाएगी हमारे व्यक्तिवाचक संज्ञा। लेकिन अगर मनुष्य हम कह देंगे, केवल हम मनुष्य शब्द बोलेंगे तो वो हो जाएगी हमारी जातिवाचक संज्ञा। इसी प्रकार पशु जातिवाचक संज्ञा। पक्षी जो है अलग अलग पक्षी होते हैं, जैसे चिड़िया, तोता, मैना, तो ये सब सभी जो है हमारे ये इनके अगर नाम ले देंगे, ये कौन सा पक्षी है, नीली चिड़िया, तो वो हो जाएगी व्यक्तिवाचक संज्ञा। लेकिन पक्षी बोल दिया हमने तो ये हो जाएगी हमारी जातिवाचक संज्ञा। अगर हम चिड़िया बोलेंगे तो भी वो जातिवाचक संज्ञा है, क्योंकि चिड़िया का भी एक अपना नाम होता है, अलग अलग प्रकार की चिड़ियाएं होती हैं, नीली चिड़िया, काली चिड़िया, पीली चिड़िया, तो जो उनके नाम होते हैं उनके उनको बोलेंगे तो ही हमारी व्यक्तिवाचक संज्ञा होगी, वरना जो है अगर पूरी की पूरी जाति का बोध हो, कई प्रकार की वे चीज़ें हो, तो वो वहाँ पर हो गए हो जाएगी हमारी जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा। अगर उनके स्पेशल नाम को लेकर के बोलेंगे, अगर पूरे जाति का बोध हो तो जो है वो हो जाएगी हमारी जातिवाचक संज्ञा। इसी प्रकार लड़का, कौन सा लड़का, लड़के के भी अलग अलग नाम होते हैं, ये राम है, ये श्याम है, ये मोहन है, ये रमेश है, तो वो हो जाएगी हमारे व्यक्तिवाचक। लेकिन लड़का बोल देंगे तो ये हो जाएगा हमारा जातिवाचक। इसी प्रकार कुत्ता जातिवाचक, बकरा जातिवाचक, नारी जो है जातिवाचक। गांव, अलग अलग गांव होते हैं, गांवों के अलग अलग नाम होते हैं, तो नाम होते हैं गांवों के, जैसे कोई भी गांव, किसी भी गांव का नाम ले दो तो वो हो जाएगी हमारी व्यक्तिवाचक संज्ञा, अन्यथा गांव का गांव शब्द बोलेंगे तो जातिवाचक संज्ञा। इसी प्रकार गाय, गाय जातिवाचक संज्ञा होगी भाई, ना कि आप बोलोगे कि मैं गाय तो पशु है लेकिन वो आप जातिवाचक क्यों बता रहे हो। गाय भी अलग अलग प्रकार की होती है, आपको पता है, कोई देसी गाय, कोई अमेरिकन गाय, इस प्रकार अगर उनका नाम लेकर के हम स्पेशल बोलते हैं नाम लेकर के, तो वो होती है हमारी व्यक्तिवाचक, अन्यथा जातिवाचक। इसी प्रकार घोड़ा इसी प्रकार भैंस, ये सभी जो शब्द है ये जातिवाचक संज्ञा कहलाएंगे। उसके बाद बात करें हम भाववाचक संज्ञा की, और अच्छे से आपको उदाहरणों सहित प्रश्न उत्तरों के माध्यम से समझ आ जाएंगे। तो बढ़ते हैं आगे, भाववाचक संज्ञा को हम देखते हैं। भाववाचक संज्ञा के शब्दों में किस प्रकार से हम शब्दों के द्वारा पहचान कर सकते हैं, तो हम देख लेते हैं। जिस संज्ञा शब्द से पदार्थों की अवस्था, गुण, दोष, धर्म आदि का बोध हो उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। यानी कि किसी के गुण का, दोष का, अवस्था का या धर्म का हमें बोध होता है जिस संज्ञा शब्दों से उस पदार्थ का, पदार्थ की अवस्था का पता चलता हो, गुण का पता चलता हो, दोष का पता चलता हो या धर्म का पता चलता हो, तो वहाँ पर कौन सी संज्ञा देखने को मिलेगी? हमारी भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा को एक तरह से हम कहें तो भावों को द्वारा ही पहचान सकते हैं। जैसे कि बूढ़ापा, बूढ़ा, बूढ़ा व्यक्ति है, लेकिन उसका हम बूढ़े व्यक्ति को देख पा रहे हैं, उसके बुढ़ापे को नहीं देख पा रहे, उसके भावों से हम समझ रहे हैं। इसी प्रकार मिठास हम महसूस कर रहे हैं, जो हम महसूस कर सके वही होती है हमारी क्या, भाववाचक संज्ञा। इसी प्रकार बच्चे के बचपन को हम नहीं देख पा रहे, बच्चे को देख पा रहे हैं, लेकिन बचपन को हम महसूस कर रहे हैं, तो जिस चीज़ को हम महसूस करते हैं वो होती है हमारी भाववाचक संज्ञा। मोटापा, चढ़ाई, थकावट, ये सभी क्या है, भाववाचक संज्ञा। उसके बाद जो हमारी चौथी संज्ञा है उसको और समझ लेते हैं एक बार, समुदायवाचक संज्ञा। समुदायवाचक संज्ञा क्या होती है? जिन संज्ञा शब्दों से व्यक्तियों, वस्तुओं आदि के समूह का बोध हो उन्हें समुदायवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि पूरे के पूरे समूह का बोध हो, जैसे कि सभा। सभा जब हम बोलते हैं तो हमारे माइंड में एकदम से ये आता है कि बहुत सारे व्यक्ति बैठे हुए हैं, तो वहाँ पर वो क्या होगी, वो एक सभा होगी। किसी की भी सभा हो सकती है, तो सभा में वो बहुत सारे लोग होते हैं। तो हम इसी प्रकार जिसका समूह हमें पता चले कि जहाँ पर हमें हमें समूह दिखाई दे वही होता है हमारा समुदायवाचक संज्ञा। जैसे कि कक्षा, कक्षा में बहुत सारे बच्चे हमें देखने को मिलते हैं। इसी प्रकार सेना, सेना में बहुत सारे जो सैनिक देखने को मिलते हैं। भीड़, बाजार में जब हम भीड़ को देखते हैं तो बहुत सा भीड़ एक समूह है, वाचक संज्ञा है। और सेना, सेना भी जो है सेना हमने देख लिया, भीड़, सेना, पुस्तकालय में भी बहुत सारी पुस्तकें रखी हुई होती है, जहाँ पे से एक से अधिक संख्याओं का जो समूह दिखाई दे वहीं क्या होती है, हमें हमारे जो वे शब्द होते हैं उनमें क्या लगेगी, समुदायवाचक संज्ञा होती है भी। उसके बाद बात करें अगली जो संज्ञा हमारी द्रव्यवाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएगा हमारा जिन संज्ञा शब्दों में किसी धातु, द्रव्य आदि पदार्थों का बोध हो उन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं, चाहे वह तरल हो या ठोस हो, किसी भी प्रकार का हो, जैसे घी, तेल, सोना, चांदी, पीतल, चावल, गेहूं, कोयला, लोहा आदि जो ये संज्ञाएं हैं, आदि जो ये शब्द है, ये कौन सी संज्ञा होगी, ये द्रव्यवाचक संज्ञा होगी। उसके बाद बात करें हम जातिवाचक संज्ञाओं से हम किस प्रकार से जो है भाववाचक संज्ञा बनाना। भाववाचक संज्ञाएं चार प्रकार से बनती है। भाववाचक संज्ञाओं को हम किस प्रकार से बनाते हैं ये और देख लेते हैं। तो चार प्रकार से हम भाववाचक संज्ञा बना सकते हैं, जैसे कि जातिवाचक संज्ञाओं से किस प्रकार से, ट्रिक के द्वारा आप समझोगे तो जहाँ पर बाद में ता लगा हुआ, पंडित तौ लगा हुआ हो या फिर पन लगा हुआ हो, तो वे वहाँ पर जो है हमारे जातिवाचक संज्ञाओं से भाववाचक संज्ञा बन जाती है। जैसे कि दास से क्या बन गई, दासता। पंडित से बन क्या बन गया, पांडित्य। बंधु से क्या बन गया, बंधुत्व। क्षत्रिय से क्या बन गया, क्षत्रियत्व। पुरुष से पुरुषत्व, प्रभु से प्रभुता, पशु से पशुता या पशुत्व, ब्राह्मण से ब्राह्मणत्व, मित्र से मित्रता, बालक से बा, बालकपन और बच्चा से बचपन, नारी से नारीत्व। इस प्रकार से जो जातिवाचक संज्ञा से जो भाववाचक संज्ञा बनती है, ता या तव लगा करके उन्हें हम क्या कहते हैं, ये होती है हमारी भाववाचक संज्ञा। और इधर के जो ये शब्द है ये हमारे जातिवाचक संज्ञा है। भाववाचक संज्ञा को बनाने के लिए चार प्रकार से बनाई जा सकती है। एक तो जातिवाचक संज्ञाओं से भाववाचक संज्ञा बनती है, दूसरा हम सर्वनामों से भी भाववाचक संज्ञा को बना सकते हैं, जैसे कि अपना जो एक सर्वनाम है, अपनापन या अपनातव, निज से निजतव या निजता, पराया से परायापन, सव से सवतव, सर्व से जो है सर्व सर्वशव और अहंग से अहंकार, मम से ममतव या ममता। इस प्रकार सर्वनामों से भी जो है भाववाचक संज्ञा बनती है। उसके बाद बात करें आगे विशेषण से, विशेषण से किस प्रकार से संज्ञा बनती है, भाववाचक संज्ञा किस प्रकार से बनाई जाती है वो देख लेते हैं। जैसे मीठा, मीठा एक विशेषण है, विशेषता बता रही है ये, ये कैसा है, आम खट्टा है या मीठा है। आम की क्या विशेषता बताई जा रही है, मीठा होने की विशेषता बता जा, जा रही है, तो वो मिठास होगी ना वहाँ पे, वो भाव मिठास एक भाववाचक संज्ञा होगी और मीठा होगा विशेषण। इस प्रकार से चतुर से बन गया चातुर्य या चतुराई, मधुर से बन गया माधुर्य, सुंदर से सौंदर्य या सुंदरता, निर्मल से बन गया निर्मलता, सफ़ेद से बन गया सफ़ेदी, हरा से बन गया हरियाली, सफल से सफलता, प्रवीण से प्रवीणता, मैला से मैल और निपुण से निपुणता, खट्टा से खटास। इस प्रकार से जो है विशेषणों से भी भाववाचक संज्ञा बनाई जा सकती है। उसके बाद बात करें क्रिया से किस प्रकार बना बनती है भाववाचक संज्ञाएं, उनको और देख लेते हैं हम। खेल से बन गई खेलना जो क्रिया है उससे बन गई जो भाववाचक संज्ञा खेल। लिखना क्रिया से बन गई खेल या लेख या लिख लिखाई। हंसना से बन गई हंसना एक क्रिया हंसी भाववाचक संज्ञा बन गई। लेना देना से जो है लेन देन, पढ़ना से पढ़ाई, मिलना से मिल, मेल, चढ़ना से चढ़ाई, कामना से कमाई, उतरना से उतराई, उड़ना से उड़ान, रहना सहना से रहन सहन, देखभालना से है देखभाल। जो ये इधर के जो शब्द है ये क्रिया है और इधर के शब्द जो है क्रिया से भाववाचक संज्ञा बनाए गए हैं। तो आपको पहचान लेना है प्रश्न उत्तरों के माध्यम से। अगर ये पूछ लिया जाए इनमें से भाववाचक संज्ञा शब्द कौन सा है तो आपको पता होना चाहिए। तो इस प्रकार से हम प्रश्न उत्तरों का भी अभ्यास कर लेते हैं और आपको अच्छे से समझ आ जाएगा टॉपिक। प्रश्न उत्तरों के जब हम अभ्यास करेंगे तो देख लेते हैं संज्ञा से संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्न। सबसे पहले प्रश्न नंबर एक ही है, संज्ञा किसे कहते हैं आपको पता ही है। किसी स्थान के नाम को, प्राणी के नाम को, वस्तु के नाम को, किसी के भी नाम को क्या कहते हैं हम, संज्ञा कहते हैं। उपयुक्त सभी हमारा आंसर हो जाएगा। उसके बाद संज्ञा के कितने भेद हैं, संज्ञा के जो है पांच भेद बताए गए हैं। कौन कौन से? सबसे पहले व्यक्तिवाचक, फिर जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, फिर जातिवाचक, फिर भाववाचक, फिर समूहवाचक, उसके बाद जो है द्रव्यवाचक। ये आपको पता ही है। उसके संज्ञा के पांच भेद होते हैं। अगर ऑप्शन में अगर पांच शब्द ना दिया गया हो, संज्ञा के कितने भेद होते हैं, अगर पांच नहीं दिया गया ऑप्शन में तो आप तीन भी लगा सकते हो, क्योंकि मुख्य रूप से संज्ञा के तीन भेद माने गए हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। फिर जो है जातिवाचक संज्ञाओं के ही दो पार्ट कर दिए गए थे, समूहवाचक और द्रव्यवाचक। इस प्रकार से आप प्रश्न के जो है उसके ऑप्शनों के अनुसार आप आंसर को लगाना है। बढ़ते हैं आगे। अन्यथा जो पांच ऑप्शन ही जो हमेशा परीक्षा में जो देखने को मिलता है, तो आप संज्ञा के पांच भेद ही लगाओगे आजकल जो चले हुए हैं। निम्नलिखित में से कौन सा संज्ञा का प्रकार नहीं है? इनमें से कौन सा संज्ञा का प्रकार नहीं है ये आपको बताना है। व्यक्तिवाचक, भाववाचक, जातिवाचक, संख्यावाचक कोई भी प्रकार नहीं है। उसके स्थान पर जो है समूहवाचक और द्रव्यवाचक है, न कि संख्यावाचक। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं प्रश्न संख्या चार। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द संज्ञा है? इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा है ये आपको बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा सभा। सभा क्या है? सभा एक समूहवाचक संज्ञा है। ये हरा, पतला, गहरा, ये सभी के सभी क्या है हमारे विशेषण हैं। उसके बाद बात करें प्रश्न संख्या पाँच, जब एक ही प्रकार की वस्तु अथवा व्यक्तियों का बोध हो उसे क्या का, उसे कौन सी संज्ञा कहते हैं? तो एक ही प्रकार के वस्तुओं या व्यक्तियों का बोध हो तो वह कौन सी संज्ञा होती है? हमारी जातिवाचक संज्ञा होती है। उसके बाद बात करें आगे, जातिवाचक संज्ञा शब्द है, इनमें से जातिवाचक संज्ञा शब्द कौन सी है ये आपको बताना है। सुशील एक व्यक्तिवाचक संज्ञा है, किसी व्यक्ति का नाम है। कामायनी किसी रचना का नाम है। और बचपन जो है ये भाववाचक संज्ञा है। आंसर हो जाएगा हमारा डॉक्टर। डॉक्टर जो है जातिवाचक संज्ञा है। डॉक्टरों के अलग अलग प्रकार होते हैं, कोई हड्डियों का डॉक्टर होता है, कोई जो है दिमाग का डॉक्टर होता है, कोई किसी का दांतों का डॉक्टर होता है, तो डेंटिस्ट होते हैं। तो डॉक्टरों के जो अलग अलग प्रकार होते हैं, कई प्रकार के होते हैं, लेकिन उसकी पूरी की पूरी जाति को कहा जाता है डॉक्टर। जो मनुष्य का इलाज करता हो वो उन्हें क्या कहते हैं? डॉक्टर। तो वहाँ पर क्या होगी हमारी जो डॉक्टर जातिवाचक संज्ञा। उसके बाद जो अन्य ऑप्शन दिए हैं सुशील, कामायनी, बचपन, बचपन हमारा भाववाचक है, ये दोनों हमारे व्यक्तिवाचक संज्ञा है। उसके बाद बात करें आगे प्रश्न संख्या सात, पशु चर रहे हैं, इस वाक्य में पशु कौन सा शब्द, कौन सी संज्ञा है? तो पशु मैंने आपको बताया था पूरी की पूरी जाति का बोध कराता है, तो जातिवाचक संज्ञा कहलाता है। उसके बाद बात करें प्रश्न संख्या आठ, मिठास शब्द क्या है? मिठास हमें भाव से पता चल रहा है, महसूस हो रहा है, जहाँ पर हमें किसी चीज़ का महसूस हो, भावों से पता चले, वो क्या होता है? भाववाचक संज्ञा। उसके बाद बात करें इनमें से जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा का सही उदाहरण बताइए। जातिवाचक संज्ञा से जातिवाचक संज्ञा में देखनी है, फिर उससे भाववाचक संज्ञा किस प्रकार से बनती है वो देखना है। चतुर से चतुराई, गाना से गान, सर दानव से दानवता या शरव से शरव शव। सबसे पहले हम देख लेते हैं शरव। शरव एक क्या है? ये सर्वनाम है, तो ये सर्वनाम से बना हुआ भाववाचक है, ये हम यहाँ हमारा गलत हो जाएगा। तो गाना भी जो है, गाने का गान, तो ये भी हमारा जो है जातिवाचक नहीं है। गाना क्या है? एक व्यक्तिवाचक। गाना जो एक हमारी गाना, गान या गाना एक हमारी क्रिया है। चतुर से हो जाएगी चतुराई, चतुर व्यक्ति, चतुर किस प्रकार का व्यक्ति, चतुर, ये हमारा विशेषण है। तो दानव से हो जाएगी दानवता, दानव से दानवता हमारा सही आंसर हो जाएगा। इसमें जातिवाचक संज्ञा क्या है? दानव। कौन सा दानव? कई प्रकार के दानव होते हैं, उससे हमारी क्या बन गई भाववाचक संज्ञा दानवता। बढ़ते हैं आगे। निम्न में से जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण दीजिए। इनमें जो हमें जातिवाचक संज्ञा देखनी है तो गंगा नदी का नाम है, अगर नदी होता तो हो जाती जातिवाचक संज्ञा, लेकिन यहाँ गंगा है तो गंगा क्या हो जाएगी? व्यक्तिवाचक संज्ञा, तो ये हमारा गलत हो जाएगा। फिर है हमारा शहर। शहर कई प्रकार के शहर होते हैं, शहरों के अलग अलग नाम होते हैं, तो जो शहर हो जाएगा वो हमारी क्या हो जाएगा? जातिवाचक संज्ञा। हिमालय एक नाम है, हिमालय जैसा कोई दूसरा नहीं है, तो ये हमारा व्यक्तिवाचक संज्ञा। कालिदास भी जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा होती है। उसके बाद बात करें आगे प्रश्न संख्या ग्यारह, इनमें से कौन सा विशेषण संज्ञा से नहीं बना? हमें विशेषण ढूंढना है और वह विशेषण जो है संज्ञा से नहीं बना, ये हमारा हमें बताना है। तो हम सही आंसर हो जाएगा हमारा पढ़ाकू। ये प्यार से बन गया प्यारा, जोधपुर से बन गया जोधपुरी, रंग से बन गया रंगीला। ये सभी के सभी विशेषण संज्ञा से बने हैं और पढ़ाकू जो है ये जो है विशेषण संज्ञा से नहीं बना। उसके बाद बात करें प्रश्न संख्या बारह, निम्न में से कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है? इनमें जातिवाचक संज्ञा कौन सा नहीं है? गाय व्यक्तिवाचक संज्ञा है, पर्वत जो है जातिवाचक संज्ञा है, सॉरी भाई गाय जो है जातिवाचक संज्ञा है। एक सेकंड में जल्दी जल्दी में थोड़ी मिस्टेक हो गई थी तो, तो मैं इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी। तो गाय जो है हमारी जातिवाचक संज्ञा है, पर्वत पर्वत भी हमारे जो है जातिवाचक संज्ञा है, पंखा भी जो है जातिवाचक संज्ञा है। ये पूछा हुआ जातिवाचक संज्ञा नहीं है। प्रश्न को आपको ध्यान से समझते हुए पढ़ना है। कई बार जो है हम प्रश्न को पढ़ने में जल्दबाजी कर लेते हैं, ये देख लेते हैं क्या पूछा हुआ है। जैसे जल्दी जल्दी हम पढ़ेंगे कि जातिवाचक संज्ञा कौन सी है, नहीं को हम नहीं देखते, तो पहला ही ऑप्शन हमारा आगे सामने आता है तो वो ही हम टिक करके आ जाते हैं। ऐसा आपको नहीं करना है, बिल्कुल ध्यान से समझते हुए एक एक प्रश्नों को पढ़ना है, क्योंकि हमारे जो परीक्षा में प्रश्न जो एग्जाम होने वाला है उसमें ज़ीरो पॉइंट फाइव मार्क्स के साथ नेगेटिव मार्किंग के साथ जो है आपका एग्जाम होगा। और मोस्टली क्वेश्चन जो आपके जो आसान प्रश्न होते हैं वे ही आपके गलत होते हैं। इस चीज़ को मैं पहले फील कर चुकी हूँ, तो इसलिए मैं आपको बताती हूँ कि आप ये मत समझना कि एक कोई प्रश्न आसान है या मुश्किल। आसान आसान प्रश्नों को हम जल्दबाजी में ऐसे ही करते चलेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। एक एक प्रश्न आपको जो है पॉइंट पॉइंट से आपका सिलेक्शन होने वाला है, तो पॉइंट से सिलेक्शन हो भी सकता है, रुक भी सकता है। इसलिए आपको जो है बिल्कुल भी किसी भी तरह की कोई जल्दबाजी नहीं करनी है। तो हम ध्यान से समझते हुए प्रश्नों को पढ़ना है। तो सही आंसर हो जाएगा हमारा बारह का क्या हो जाएगा, हिमालय। हिमालय क्या है, एक व्यक्तिवाचक संज्ञा है, न कि जातिवाचक संज्ञा। तो सर इसमें ये पूछा हुआ है कौन सा जातिवाचक संज्ञा नहीं है। उसके बाद बात करें प्रश्न संख्या तेरह, निम्न विकल्पों में से किस विकल्प के सभी शब्द समूहवाचक संज्ञाएं हैं। ये पूछा हुआ है कि सभी के सभी जो शब्द है समूहवाचक संज्ञाएं हैं। तो इनमें हम देख लेते हैं। सबसे सबसे पहले बात करें सेना समूहवाचक संज्ञा है, कक्षा समूहवाचक संज्ञा और सभा समूहवाचक संज्ञा है। तो हमारा पहला ही ऑप्शन हमारा ठीक हो जाएगा, समूहवाचक संज्ञा है ये सारे। इनमें जो है अच्छा जो है इनमें मानव और पशु तो सम जो है मानव जो है एक जातिवाचक संज्ञा है, पशु भी जातिवाचक संज्ञा है, लेकिन इसमें पूछा क्या हुआ है, ये समूहवाचक पूछे हुए, तो ये दूसरा हमारा गलत हो जाएगा। अध्यापक मिठाई जो है भाववाचक, एक मिठास हमारा भाववाचक हो जाएगा, जो अध्यापक जो है हमारे जातिवाचक संज्ञा में आ जाएगा, ये भी हमारा गलत हो जाएगा। चोरी, कुर्ता, गुरुता या साधु, ये भी हमारे जो है समूहवाचक संज्ञाओं में नहीं आते। तो इस प्रकार से हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वो हमारा एक हो जाएगा। ए, सेना, कक्षा, सभा, ये तीनों शब्द जो हैं समूहवाचक संज्ञाएं हैं। उसके बाद बात करें आगे प्रश्न संख्या चौदह, निम्न में से कौन सा शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा से संबंधित है। इनमें से कौन सा शब्द जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा से संबंधित है। व्यक्तिवाचक पूछी हुई है तो आप देख सकते हो बचपन क्या है, भाववाचक संज्ञा है। पानी जो है, पानी एक जातिवाचक संज्ञा है, क्योंकि पानी भी कई प्रकार के होता होते हैं, खारा पानी, मीठा पानी और गरीब गरीब भी अलग तरह के होते हैं, तो जो ये भी हमारी जातिवाचक संज्ञा है। लेकिन आगरा जो है किसी शहर का नाम है, एक ही नाम है आगरा, तो जो है वो क्या हो जाएगा हमारा व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा आगरा। उसके बाद बात करें प्रश्न संख्या पंद्रह, पंद्रह में हम देख लेते हैं हमारे देश में हरिश्चंद्रों की कमी नहीं है। इस वाक्य में हरिश्चंद्रों की जो है संज्ञा का कौन सा भेद है? जो हरिश्चंद्र शब्द है उसमें संज्ञा का कौन सा भेद है? यहाँ हम भाव को हम जब हम देखेंगे तो हरिश्चंद्र जैसी कमी नहीं है, तो यहाँ पर क्या होगा, एक जाति को संबोधित कर रहा है। हरिश्चंद्रों की कमी नहीं है तो जो है सत्य बोलने वालों की कमी नहीं है। हरिश्चंद्र जी जो है हमेशा सच बोलते थे, तो हम हमारे देश में जो है हरिश्चंद्रों की कमी नहीं है। तो यहाँ पर जो हरिश्चंद्र है पूरी की पूरी जाति का बोध करा रहा है, तो ये हो जाएगा हमारा जातिवाचक संज्ञा। उसके बाद बात करें प्रश्न संख्या सोलह, कौन सी भाववाचक संज्ञा क्रिया से बनी है? कौन सी जो है भाववाचक संज्ञा क्रिया से बनी है, ये आपको बताना है। तो इसका जो हमारा सही आंसर हो जाएगा सोलह का, वो हो जाएगा घबराना। जहाँ पर जो है ना दिखाई दे आपको वो वहीं वे हमारी क्रियाएं होती है, जैसे कि खेलना, लिखना, पढ़ना, जो है हंसना, रोना, ये सभी क्रियाएं हैं और ये भाववाचक संज्ञा क्रिया से बनी है, वो पूछा हुआ है। तो घबराना जो है भाववाचक संज्ञा क्रिया से बनी है। उसके बाद बात करें आगे, निम्नलिखित में से कौन सा भाववाचक संज्ञा सर्वनाम से बना है? तो सर्वनाम से बना हुआ भाववाचक संज्ञा पूछी हुई है। वहाँ पर हमें क्रिया से बना हुआ भाववाचक संज्ञा पूछा हुआ था, तो वो था हमारा घबराना। तो घबराना एक क्रिया है, तो क्रिया से बनने वाला भाववाचक शब्द पूछा था, तो इसमें पूछा हुआ है सर्वनाम से बन, बनने वाला। जो सर्वनाम से बनने वाला जो संज्ञा शब्द है भाववाचक, वो बताना आपको। तो अपना जो होता है एक सर्वनाम होता है जिसमें पन लग गया, हो गया अपनापन, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा अपनापन जो है सर्वनाम से बनने वाला भाववाचक संज्ञा है। बढ़ते हैं आगे, निम्न में से कौन सा शब्द समूहवाचक संज्ञा नहीं है? समूहवाचक संज्ञा नहीं है। सभा समूहवाचक संज्ञा है, भीड़ जो है समूहवाचक है और कक्षा भी समूहवाचक है, लेकिन दौड़ जो है समूहवाचक संज्ञा नहीं है। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं प्रश्न संख्या उन्नीस, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द द्रव्यवाचक संज्ञा है? इनमें द्रव्यवाचक संज्ञा पूछा हुआ है, तो द्रव्यवाचक संज्ञा में क्या हो जाएगा हमारा दूध। दूध जो हमारा जो है द्रव्यवाचक संज्ञा है। उसके बाद प्रश्न संख्या बीस, निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी भाववाचक संज्ञाएं शब्द है? इनमें से सभी भाववाचक संज्ञाएं पूछी हुई है, तो कौन किन शब्दों में सभी भाववाचक संज्ञाएं हैं?
जैसे कि हमारा इसमें सही आंसर हो जाएगा रसीला, कड़वाहट, बुढ़ापा और उन्नति, ये सभी के सभी भाववाचक संज्ञा है। इसमें आप लोग देखोगे तो गरीब जातिवाचक संज्ञा है, इसमें आप देखोगे गंगा व्यक्तिवाचक संज्ञा है, यहाँ पर आप देखोगे इसमें जो है सूर्य भी जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा है। उसके बाद बात करें प्रश्न संख्या 21, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा है। इनमें कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा दिया गया है ये आपको बताना है। तो शत्रुता, वीर, मनुष्य और गुरु, मैंने आपको बताया था जहाँ पर भी भाववाचक जो शब्दों में आपको दिखाई दे ता या ताओ या पन, वे हमारे कौन से होते हैं, भाववाचक संज्ञा होते हैं। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, शत्रुता जो है भाववाचक संज्ञा में शामिल है। उसके बाद बात करें प्रश्न संख्या 22, बाजार शब्द में कौन सी संज्ञा है। बाजार शब्द में जो है किस प्रकार की संज्ञा है बाजार शब्द में, ये आपको बताना है। तो बाजार शब्द एक समूहवाचक संज्ञा है, जैसे कि कक्षा हुई, कक्षा, बाजार, ये सभी क्या है, समूहवाचक संज्ञा है, जिससे हमारे माइंड में एकदम से ये आ जाए कि वहाँ बहुत मतलब बहुत एक से अधिक लोगों का जो समूह मिलेगा वही वहाँ क्या होगा हमारा भाववाचक, सॉरी भाई समूहवाचक संज्ञा होगी। तो यहाँ पर हमारा प्रश्न क्या पूछा हुआ था, कौन सा बाजार में कौन सा शब्द संज्ञा है, तो समूहवाचक संज्ञा शब्द है बाजार में। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं प्रश्न संख्या 23, स्वतंत्रता सबको प्यारी है, इस वाक्य में प्यारी शब्द क्या है। तो इस वाक्य में प्यारी शब्द क्या है, तो प्यारी क्या है, एक गुण है, गुणवाचक संज्ञा, सॉरी भाई एक सेकंड, गुणवाचक तो संज्ञा का नाम ही नहीं है, ये हमारा गलत हो जाएगा, आंसर बोल दिया मैंने गलती से। भाववाचक संज्ञा है ये, सबको प्यारी है, प्यारी क्या है, एक भाव है, स्वतंत्रता सबको प्यारी है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, बी हमारा आंसर हो जाएगा, भाववाचक संज्ञा। उसके बाद बात करें प्रश्न संख्या 24, कभी-कभी होता है देखते हुए चीज़ें आंखों के सामने जो हमारा जो है गलत पे निशान लग जाता है, तो इस चीज़ को भी आपको परीक्षा में बिल्कुल ध्यान से समझना है कि हमें जल्दबाजी में एक भी प्रश्न को गलत नहीं करना है, क्योंकि जिस प्रकार से 20 नंबर का जो आप मैथ के लिए जो है मेहनत कर रहे हो, मैथ के जो एक एक नंबर आप एक एक नंबर के लिए आप कड़ी मेहनत कर रहे हो, तो हिंदी को भी आप आसान मत समझना। तो हिंदी के जब आप बार बार प्रैक्टिस करोगे तभी आपको जो है पूरे 20 में से 20 नंबर प्राप्त होंगे। तो इसलिए एक एक टॉपिक को आपको प्रश्न उत्तरों सहित रिवाइज करते हुए समझते हुए चलना है। साथ साथ जो पिछले सालों में आए हुए जितने भी प्रश्न हैं उनको भी हम साथ साथ करते हुए आगे बढ़ेंगे।
देख लेते हैं, आजकल हर शहर में रावण पैदा हो रहे हैं, तो आजकल हर शहर में रावण पैदा हो रहे हैं, रेखांकित शब्द में संज्ञा है। इसमें रेखांकित शब्द ही नहीं किया गया, लेकिन मैं बता देती हूँ, यहाँ पर रेखा खींचती है शहर। शहर पर जब हम रेखा खींचेंगे शहर के नीचे तो वो हमारे क्या हो जाएगी, जातिवाचक संज्ञा। उसके बाद बात करें प्रश्न संख्या 25, मोहन अच्छा लड़का है, वाक्य में संज्ञा कौन सी है? तो मोहन एक संज्ञा है, और मोहन क्या कौन सी संज्ञा है, एक व्यक्तिवाचक संज्ञा है। उसके बाद बात करें राज्यपाल में कौन सा संज्ञा शब्द है, तो राज्यपाल जो है कौन किस प्रकार का संज्ञा शब्द है ये पूछा हुआ है, तो राज्यपाल एक जातिवाचक संज्ञा है। उसके बाद बात करें आगे, रमेश ने सुरेश के साथ मित्रता का निर्वाह किया, तो इसमें भाववाचक संज्ञा कौन सी है? तो भाववाचक संज्ञा है मित्रता, आपको पता ही है, तो मित्रता जो है भाववाचक संज्ञा हो जाएगी। उसके बाद बात करें आगे, किसी शहर का नाम संज्ञा का कौन सा भेद होता है? अभी हमने बार बार पढ़ा है, किसी शहर, शहर को नहीं पूछा हुआ, शहर शब्द की, की संज्ञा कौन सी संज्ञा है, इसमें पूछा हुआ है शहर का नाम, जैसे कि दिल्ली, हरियाणा, अगर ये अगर नाम आ जाए तो ये कौन सी संज्ञा कहलाएंगे, ये पूछा हुआ है। प्रश्न को आप समझते हुए पढ़ना आपको। अगर आपको जल्दबाजी में ये देख लेंगे कि आपको लगेगा कि ये पूछा हुआ है कि शहर शब्द में कौन सी संज्ञा है, वो हम आप लगा कर आ जाओगे जातिवाचक। इसी तरह ये प्रश्नों को घुमाकर पूछते हैं, तो ये हमारा क्वेश्चन हो जाएगा गलत, क्योंकि इसमें जो प्रश्न का आंसर होगा तो वो हो जाएगी व्यक्तिवाचक संज्ञा। ये हमारा सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि पूछा क्या गया, किसी शहर का नाम संज्ञा का कौन सा भेद सूचित करता है, तो कोई सी शहर का कोई भी नाम होगा वो संज्ञा के कौन से भेद को सूचित करते करेगा, व्यक्तिवाचक को। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं प्रश्न संख्या 29, बड़े बड़ाई ना करे बड़े न बोले बोल, रहीमन हीरा कब कहे लाख टके का मोल। तो इस पंक्तियों में रहीम की ये पंक्तियाँ है, ये भी आपको ध्यान रखना है टीजीटी पीजीटी वाले बच्चों को, क्योंकि परीक्षा में पूछी जा सकती है कि बड़े बड़ाई ना करे बड़े ना बोले बोल, रहीमन हीरा कब कहे लाख टके के मोल, ये पंक्तियाँ किस लेखक की है? तो भक्ति काल के किस लेखक की है ये पंक्तियाँ, रहीम की, ये आपको ध्यान रखना है। इस इन पंक्तियों में बड़े शब्द का प्रयोग जिस रूप में हुआ वह क्या है, वह क्या है, बड़े शब्द का जो प्रयोग हुआ है तो यह एक संज्ञा है, क्योंकि बड़े जो शब्द हैं यहाँ पर, जो ये बड़े शब्द दिए गया है, बड़े बड़ाई ना करे बड़े ना बोले बोल, तो ये बड़े शब्द का मतलब यहाँ पर है महान व्यक्ति। महान व्यक्ति जो हो गया, महान जो हो गए वो एक संज्ञा होती है, जिसे प्रकार से बड़े व्यक्ति अपने बड़ाई स्वयं नहीं करते, बड़े बड़े बोल नहीं बोलते, उसी प्रकार से हीरा भी को भी जो है अपनी मूल्य दिखाने की आवश्यकता नहीं होती। इस प्रकार से इसका आशय है। उसके बाद बात करें आगे प्रश्न संख्या तीस, इनमें से भाववाचक संज्ञा है, कौन सी इनमें से भाववाचक संज्ञा है? राम व्यक्तिवाचक संज्ञा है, पेन जो है जातिवाचक संज्ञा हो जाएगी, चांदी जो है द्रव्यवाचक संज्ञा है, लेकिन चिंता जो है एक भाववाचक संज्ञा है। उसके बाद बात करें आगे प्रश्न संख्या इकतीस, स्त्रीत्व शब्द में संग कौन सी संज्ञा है? स्त्रीत्व, जहाँ पर आपको तव दिखाई देगा या पन दिखाई दे वहीं आपको क्या लगा देना है, भाववाचक संज्ञा लगा देना है। उसके बाद बात करें प्रश्न संख्या बत्तीस, आंसर आपके सामने ही है भाई। भाववाचक संज्ञा बनाइए, तो भाववाचक संज्ञा किस प्रकार से बनेगी? तो लड़कपन जो है पन लग जाएगा यहाँ पे, लड़क लड़के का क्या हो जाएगा, लड़ लड़कपन, तो भाववाचक संज्ञा बनेगी। इस प्रकार आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन है ये, निम्न में से कौन सा शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा है? तो इनमें व्यक्तिवाचक संज्ञा पूछी पूछा हुआ है। तो गाय जो है जातिवाचक संज्ञा है, पहाड़ जो है ये भी जातिवाचक संज्ञा है क्योंकि कई तरह के पहाड़ होते हैं। कक्षा जो है वो है समूहवाचक संज्ञा में आ जाएगा, लेकिन यमुना जो है नदी का नाम है, तो किसी स्पेशल एक किसी का नाम हो तो वो हो जाती है हमारी व्यक्तिवाचक संज्ञा। इस प्रकार से सी हमारा आंसर हो जाएगा। आप आंसर आपके सामने है। तो इसी प्रकार से हम अपनी धीरे धीरे हिंदी विषय की तैयारी को DSSSB की परीक्षाओं के अनुसार हम आगे बढ़ाते रहेंगे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहे। हर रोज़ हमारी हिंदी सम, हिंदी साहित्य से संबंधित एक क्लास आती है, लेकिन वीक में हम एक या दो क्लास जो है जैसे कि सैटरडे को या फिर बीच में एक दिन और जो है हम हिंदी व्याकरण से संबंधित भी क्लास आपकी लेकर के आते रहेंगे। पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। थैंक यू, धन्यवाद।